हेलो फ्रेंड्स मैं एलार कुमावत प्रभक्ता मेकैनिकल आरेशी इंजिनेरिंग गॉर्मेंट रामचंद खितान प्रटेक के ओनिल्ट कोलेज जेपूर मैं आज आपको एडवांस रेप्रिजेशन MR301 सब्जेक्ट के टॉपिक कुलिंग टावर के बारें बताऊंगा जिसमें अपन इसके बेसिकस और इसका इसके कर्श्रक्षन के बारें बात करेंगे कुलिंग टावर कुलिंग टावर जो है वो रेप्रिजेशन एर कंडिशनिंग सिस्टम में जो चाहिए इसमें water cooled कम बंडेंसर्ट है इस में काम मैं रहता है जी एक आपर पहले । कर चुके हैं वाटर की जो है ना अपने कम मातरा में जरूत तो जहाँ एवगलेबलीटी होती है यानि उसी वाटर को पन रिस्रकुलेट कर्लेट करते रहते हैं उसके लिए अपन मेकप वाटर सप्लाई करते रहते हैं तो इस तरह का कुलिंग टावर वहां पर काम में लिए ताकि उसी water को continuously cool करता रहे और वो ही heat लेकर के आये और cooling tower के दूब हीट को reject करता रहे cooling tower जो है उसमें जो warm water आता है वो condenser से आता है इसमें जो cooling होती है वो cooperative cooling process के द्वारा होती है water जो हन यह operate होता है और latent heat के रूप में heat लेता है कुछ जो हैं sensible heat भी air के द्वारा ली जाती है वो बहुत कम मात्रम होती है man जो heat ली जाती हो यह operating cooling process के द्वारा latent heat के रूप में heat ली जाती है इसमें जो है यह एक enclosed tower होता है जिसमें की water जो है वो spray करवाया जाता है और उसके against में जो हने वो atmospheric air को circulate करवाया जाता है force भी करवा सकते हैं और natural भी हो सकती है circulate करवाया जाता है ताकि वो air water के contact में आती है और operation process होता है और जिसके लेटेंट heat के रूप में heat महां से निकलती है और जाती है water अपका ठंडा होता है यह सिस्टेमेटिक डाइग्राम है cooling tower का जिसमें यह cooling tower है यह पुरा-पुरा cooling tower है यहां से जो हने hot water जैसे condenser है यह वाला condenser यहां यह condenser दे रखा है यह अपने refugies system के बारे में बात करेंगे जिसका यह condenser है condenser से hot water यहां से आएगा यह आपका बालु लगा होता है यह bypass लगा होता है इसके द्वारा यह water यहां से आ रहा है hot water और यहां जाकरके और इसमें cooling tower पर यहां पर spray करवाया जाता है यहां पर इसके उपर spray कर जाता है यह टावर है इसके अंदर air का इंदर आपका इस तरह से आता है तो दोनों contact वाएक दे यह operation process होगा और यहां पर जो हना अप थंडा बाट पामी इसका temperature कम होगा यहां से फिर यह water जो है pump के द्वारा pump लगा होता है यह आगे pump है यह वाला pump है इस pump के द्वारा यहां से सर्कुलेट होता है वापिस कंडेंस में बेज बेज बेज़ता है तो यह systematic diagram है pulling tower का क्योंकि इसमें यह operation process लगाता चलता रहता है जिसके काण से water जो यह operate होता रहता है तो water की quantity कम होता जाती है इसलिए आहां पर अपने makeup water का arrangement भी लगाते हैं जो जितना water यह operate हो उतना ही water makeup के लिए बेज दिया जाता है यह bleed-off line है जहांसे के बार-बार इसको वाटर को जब बहुत ज़्यादा यह operation होता है इसको concentration बढ़ जाता है तो bleed-off करते है तो this is the general arrangement of the cooling tower जिसके पन देख सकते हैं यह cooling tower size इसके बारे में जोहना अलग्स की operation करेंगे आपने किस तरह से एक बार के बारे में बताया कि वार्म वार्म वार्टर फॉर्म दे कंडेंसरिस पंप ओवर दे टॉप आप दे कुलिंग टावर के ऊपर जो है आपका वार्म वार्म वार्टर बहां जांता है योई यह जियादा प्र्शक्या फ्रह लुँक्र माण जबता है कि अधर यहां पर ऐसे के अंस्ञिप करवाया ज़ाफ है उपर से नीचे के और तो है के सब्सक्राइब करने डिए, ऊपकाक बंक सब्सक्राइब करेंगे हैं फिरस स criteria के भी नीचे फिरस उन। जो अपने कुप्राप्त हो सकता है इस प्रोसेस के द्वारा वा है, आपका एर एंट्रो estノ cloudy हो उसके वडिविटी हो उसके बराबर अपने मिनीम्माORTERS कर सकते हैं लेकिन इतना प्राप्त नहीं हो सकता कुछा से स्टेंगर्ससे वह उसकी Państwo kona लुटीन से इसके अनुसार ही यह आपका डॉू रूर्लू वीटीनि एड़ जदा रहता है डॉटी से तुड़ performed के अस्वास ज्यादा रहता है यह अलग लग फेक्टर्स पर डिपेंड करता है लास्ट जो यदि आइडियल कुलिंग टावर है तो उससे अपन टेमटरेशर डावली बिटी के बराबर प्राब कर सकते हैं इससे नीचे प्राबते नहीं कर सकता इसमें जो है आपका टेमटरे कुलिंग प्रोसेस अकर्स्ट जू तो यॉपरेशन ओप द वार्टर के एउपरेशन के कारण से कुछ हीट जो है ने जो है किस रूप में रिजक्त होती है तो मैं जो है वालेटेंट हीट वहां लेकिन कुछ मातरम सेंसिवल हीट भी आपके कुछ मातरम सेंसिवल हीट भी जो वहाना एर के साथ में जाती है कि दोनों ही इसमें ग्लेटेंट हीट प्लस सेंचिवल हीट दोनों ही तरसे हीट रिमूवड होती है इस देन इफेक्टिनों स्कुलिंग टावर डिपेंड्स ओन डवलुवटी ओप दे इंट्रिंग जो मैंने अभी बताया यह जो डवलुवटी जो है इंट्रिंग एर का उतना एर टेंप्रेशर पंड टाप्ट कर सकते हैं यानि जितना काम डवलुवटी होगा एर का इफेक्टिवनेस उतने ही ज्यादा होती जाएगी कुछ फेक्टास जो की कुलिंग टावर के पर्फोर्मेंस को प्रभावित करते हैं उन्हें सबसे पहले डवलुवटी ओप दे एंट्रिंग एर इसने एर का जितना डवलुवटी काम होगा एर का टेंप्रेचर उतना ही नीचे तक आने की संबावना रहती है उससे नीचे नहीं आ सकता इसलिए एर का डवलुवटी जो है वो उसकी कि दूसरा अंट आप शोडर सोड़ोज और टाइमने टिस्तकी च्छाहिँं कि पर्पोर्मेंसे इसको परभामिट करता है, बाल जनुद कक्रार कितना सदधा ग्रर्दा ज्यादा वेपर उसमें आपकी आने पाएगी इसी तरह से भी बहुत ज्यादा उसकी वेलोशिटी है तो एर ब्लॉप एर जोन वाटर को इपने साथ ब्लॉप करने लग जाएगी जो भी जो की अपने लिए शुटेबल नहीं है इसलिए एक आप्टिमुम वेलोशिटी ओप एर उसपे भी जो आने कुलिंग टावर की प्रफोर्मेंस डिपेंड करेगी यानि की जो है वेलोशिटी जो है कि ज्यादा होगी तो परफोर्मेंस अच्छी रहेगी लेकिन बहुत ज्यादा होगी तो भी आपकी बहुत कम होगी बहुत ज्यादा होगी तो दोनों ही अपन कांवड्र प्लो भी हो सब्सक्राइया, पर्लल ऊसकता है , कि इसमें एंगल्स होता है , , और उसके प्लम करेंगा , कि सब्सक्न से चोरा , आफ अपकर प्लमीन मिल design , जाध रहे कांग की सब्सक्राइए , झाफियक निश्चित मात्तव तक निश्षित मात्रा गवाद में टी ही ओर ज्यादा पने श्की फ्लोरेट बडाते हैं तो और बहुत ज्यादा फरकना पडता है लेकिन पहुत ज्यादा हुता है यह खने तो इसलिग क Wisconsin की शे यानी भू जो कि दारेक्टली एर के कॉंटेक्ट में आ सकती है that is known as the exposed surface of the water तो सबसे जो इन में जो water surfaces लेते हैं वो एक तो यह लेते हैं water जो basin में water रिकटा हो गया वो है then wetted surface of the in the tower tower के अंदर आ wetted surface combined surface of the water droplets falling जो water droplets नीचे आ रही है उनका complete surface भी इसी में calculate के जाएगा तो this is the cooling tower इसके बाद में अपने इसके details से इसके बारे में study करेंगे इसके types इसके performance इत्यादी सभी चीज़ों बारे में study करेंगे thank you